Hello students, I hope आप सभी ठीक होंगे। स्टूडेंट्स, आज जो टॉपिक हम लेने जा रहे हैं ट्वेल्थ क्लास के, यानी आपके क्लास का, uh, वो है आपका students adaptations for cross pollination और कॉन्ट्रिवेंसेस ऑफ क्रॉस पॉलिनेशन और Outbreeding डिवाइसेस। ठीक है, uh, तो स्टूडेंट्स uh, आप सभी जानते हैं कि हमने पहले सेल्फ पॉलिनेशन पढ़ा और उसके जो एडाप्टेशंस थे कि क्या जो फ्लावर्स हैं या प्लांट्स हैं वो सेल्फ पॉलिनेशन करने के लिए कुछ अपने आप में चेंजेस या मॉडिफिकेशंस लाते हैं, वो हमने पढ़ा है। बिल्कुल उसी तरीके से प्लांट्स बहुत सारे जो है वो क्रॉस पॉलिनेशन करने के लिए अपने आप में बहुत सारे मॉडिफिकेशंस और चेंजेस ले आते हैं, वही हम आज देखने जा रहे हैं। तो आज हमारा जो टॉपिक है वो है आपका outbreeding devices. Outbreeding devices, outbreeding devices. Students, ये जो टॉपिक है वो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, अक्सर इसको आपके जो एकेडमिक एग्ज़ाम्स है उसके अंदर पूछा भी जाता है और आपके बाकी जो अदर एग्ज़ाम्स हैं, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स, उसके अंदर भी इसको पूछा जाता है, ये याद रखिएगा। Outbreeding डिवाइस कहेंगे या हम इसे कहेंगे adaptations for cross pollination, adaptations for cross pollination. ठीक है, एडेप्टेशंस फॉर क्रॉस पॉलिनेशन, ये है हमारे पास आ, आज का जो टॉपिक है। या आ, इस नाम से हो सकता है या कोई दूसरा नाम भी हो सकता है, like contrivances of cross pollination करके भी आपको दिख सकता है। ठीक है, क्वेश्चन आ सकता है कॉन्ट्रिवेंस, कॉन्ट्रिवेंसेस ऑफ क्रॉस पॉलिनेशन, इस तरीके से भी आपका यानी ये हो सकता है, टॉपिक हो सकता है। तो यही आज हम पढ़ने जा रहे हैं। देखिए स्टूडेंट्स, बहुत सारे हमारे पास जो यूनिसेक्सुअल फ्लावर वाले प्लांट्स हैं, यानी आप कह सकते हैं यूनिसेक्सुअल वाले जो फ्लावर वाले जितने भी प्लांट्स हैं उन सब में क्रॉस पॉलिनेशन होगा। लेकिन उसके अलावा जो हमारे पास बाइसेक्सुअल, यूनिसेक्सुअल में तो ऑलरेडी होगा ही, यूनिसेक्सुअल तो सब में हो जाएगा, क्रॉस पॉलिनेशन सब में, ऑल में, ठीक है, सब में क्रॉस पॉलिनेशन हो जाएगा यूनिसेक्सुअल। लेकिन अगर आप बाइसेक्सुअल फ्लावर की बात करते हैं तो बहुत सारे ऐसे बाइसेक्सुअल फ्लावर भी आपको मिलेंगे जिनके अंदर आपको क्रॉस पॉलिनेशन होता हुआ दिखाई देगा। बाइसेक्सुअल यानी मेजॉरिटी, मेजॉरिटी जो आपका बाइसेक्सुअल फ्लावर्स होंगे उनके अंदर आपको क्रॉस पॉलिनेशन आपको दिख जाएगा बेटा, ठीक है, ओके। अच्छा देखो, अब यही क्रॉस पॉलिनेशन करने के लिए फ्लावर जो है, प्लांट जो है, अपने आप में किस तरीके के एडेप्टेशंस, किस तरीके के चेंजेस ले आते हैं, उनको हमें अलग-अलग हेडिंग्स के अंदर हमें पढ़ना है। हमारे पास पहला जो फर्स्ट जो हमारे पास आ, यानी Outbreeding डिवाइस है या एडेप्टेशन है या कॉन्ट्रिवेंस है in the form of unisexuality. याद रखिए ये यूनिसेक्सुअलिटी ये पहला टाइप है। यूनिसेक्सुअलिटी मीन्स देखिए बेटा कि कोई भी प्लांट जो क्रॉस पॉलिनेशन करना चाह रहा है वो क्रॉस पॉलिनेशन करने के लिए प्लांट चाहेगा, क्रॉस पॉलिनेशन कराने के लिए प्लांट खुद ये चाहेगा कि उसके अंदर जो फ्लावर हो वो हर वक्त क्या हो, यूनिसेक्सुअल हो। फ्लावर हर वक्त क्या हो, यूनिसेक्सुअल हो। इसको हमें एक और टर्म देना है, एक और टर्म भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं यूनिसेक्सुअलिटी की जगह पे। क्या कर सकते हैं, शाबाश, सबको पता है। एक और टर्म भी हम इस्तेमाल करते हैं यूनिसेक्सुअलिटी और डाइक्लिनी। It means यूनिसेक्सुअलिटी और डाइक्लिनी, इसका मतलब हो गया कि the plant will always be dioecious. Dioecious means, dioecious का मतलब क्या है बेटा, मेल और फीमेल जो प्लांट होगा वो आपका डिफरेंट होगा, यानी एक फ्लावर के अंदर सिर्फ एक ही रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो है वो प्रेजेंट होगा, या तो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन या तो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। अगर आपका मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन प्रेजेंट होगा उस समय उस फ्लावर को हम क्या कहते हैं, सबको पता है क्या कहते हैं। अगर फ्लावर के अंदर सिर्फ और सिर्फ एंथर और फिलामेंट प्रेजेंट होगा, हम उस फ्लावर को क्या कहते हैं बेटा, सबको पता है, स्टैमिनेट कहते हैं। उस फ्लावर को हम क्या कहते हैं, स्टैमिनेट फ्लावर। I hope ये सब आप जानते हैं क्योंकि हमने इसको पहले भी थोड़ा पढ़ा है। स्टैमिनेट फ्लावर मीन्स क्या होगा, मेल फ्लावर।
मेल फ्लावर, ठीक है। और एक प्लांट ऐसा होगा जिसके पास सिर्फ और सिर्फ फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट प्रेजेंट होता है, सिर्फ और सिर्फ female reproductive part, female part पू अगर सिर्फ फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट ही अगर प्रेजेंट होगा, हम उस फ्लावर को क्या कहते हैं? उस फ्लावर को हम कहते हैं पिस्टिलेट। ये तो सबको पता है I hope, pistillate flower. क्या कहते हैं बेटा? Pistillate flower. It means आपके प्लांट खुद चाहता है कि भाई मेरे पास जो फ्लावर प्रेजेंट होगा उसके अंदर या तो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट प्रेजेंट होना चाहिए या तो सिर्फ और सिर्फ फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट प्रेजेंट होना चाहिए, ताकि मेरे अंदर सेल्फ नहीं लेकिन क्या हो जाए, क्रॉस पॉलिनेशन हो जाए। इस तरीके का कंडीशन अगर किसी प्लांट के अंदर दिखा तो हम उस कंडीशन को या उस एडेप्टेशन को या उस Outbreeding डिवाइस को हम कहते हैं यूनिसेक्सुअलिटी। क्या कहते हैं बेटा? यूनिसेक्सुअलिटी। और हम उसे कहते हैं डाइक्लिनी। अब जाहिर सी बात है अगर आपका प्लांट ही ऐसा हो जिसके पास एक ही रिप्रोडक्टिव पार्ट, फ्लावर के अंदर रिप्रोडक्टिव पार्ट या तो मेल या तो फीमेल होगा, तो जाहिर सी बात है उसके अंदर सेल्फ पॉलिनेशन का चांस है ही नहीं, उसके अंदर क्या हो जाएगा, क्रॉस पॉलिनेशन हो जाएगा, याद रखिएगा। तो ऐसे प्लांट्स जिनके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही रिप्रोडक्टिव पार्ट प्रेजेंट होगा, या तो उस प्लांट के पास मेल फ्लावर होगा या तो उस प्लांट के पास फीमेल फ्लावर होगा, दोनों नहीं होगा, ऐसे प्लांट को हम क्या कहते हैं, डाइएशियस प्लांट कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? Dioecious, D I O E C I O U S, dioecious, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो हमारे पास क्या कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स हैं प्लांट के जिनके अंदर आ, यानी ये जो यूनिसेक्सुअलिटी और डाइक्लिनी हमको दिख जाए, बहुत सारे एग्जाम्पल है। पहला एग्जाम्पल्स, हम यहाँ पे एग्जाम्पल्स लिख रहे हैं, आप लोग सब लोगों को ये एग्जाम्पल्स नोट करने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम्पल्स याद रखना। पहला एग्जाम्पल्स है हमारे पास कैस्टर। कैस्टर के अंदर आपको क्या दिख जाएगा, यूनिसेक्सुअलिटी, यानी सिंगल फ्लावर आपको मिल जाएगा जिसके अंदर एक ही रिप्रोडक्टिव पार्ट प्रेजेंट होगा। दूसरा एग्जाम्पल हमारे पास है मलबरी, शहतूत जिसे हम कहते हैं, मलबरी, ये दूसरा एग्जाम्पल हो गया बेटा, ठीक है, ओके। तीसरा एग्जाम्पल हमारे पास हो गया बेटा, एग्जाम्पल्स की बात कर रहे हैं यूनिसेक्सुअलिटी या यूनिसेक्सुअल, अ, जो, अ, डाइक्लिनी, अ, जो आपके पास Outbreeding के पास है उसकी हम बात कर रहे हैं। तीसरा एग्जाम्पल हमारे पास हो गया बेटा पपाया, पपाया के अंदर जो फ्लावर होगा उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही रिप्रोडक्टिव पार्ट आपका दिख जाएगा। तीसरा एग्जाम्पल हमारे पास हो गया कैनबिस, भंग जिसे हम कहते हैं, कैनबिस। और तीसरा हमारे पास नेक्स्ट जो हमारे पास एग्जाम्पल हो गया एन एक्वेटिक प्लांट जिसको हम कहते हैं वेलिसनेरिया, वेलिसनेरिया। तो these are some of the examples of unisexual flowers और यूनिसेक्सुअल प्लांट्स, आप या आप कह सकते हैं डाइशियस प्लांट्स। याद हो गया होगा आपको, शायद ये समझ में आ गया होगा बेटा, ठीक है, ओके। ये पहला हमारा यानी एडाप्टेशन या Outbreeding डिवाइस हमारा ख़त्म हो गया बेटा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो एडाप्टेशन है in the form of, second adaptation is in the form of dichogamy. याद रखिए क्या है बेटा, dichogamy. This is your second type of आप कह सकते हैं एडेप्टेशन और कॉन्ट्रोवेंसेस और Outbreeding डिवाइस, याद रखिएगा, ठीक है। यानी क्रॉस पॉलिनेशन प्रमोट करने के लिए प्लांट के अंदर मॉडिफिकेशन या एडेप्टेशन। डाइकोगमी का मतलब हो गया बेटा, याद रखिएगा कि आपका जो बाइसेक्सुअल फ्लावर होता है, यानी बाइसेक्सुअल जो फ्लावर होगा, अगर फ्लावर बाइसेक्सुअल होगा, याद रखिए अगर फ्लावर्स आपका बाइसेक्सुअल होगा, उस बाइसेक्सुअल फ्लावर के अंदर मेल और female reproductive part means anther और stigma, anther and stigma, anther और स्टिग्मा जो है वो अलग अलग टाइम पे मैच्योर होता होगा। भाई हम लोगों ने सेल्फ पॉलिनेशन के अंदर जब अडेप्टेशंस पढ़ा था उस समय हमने पढ़ा था कि बाइसेक्सुअल फ्लावर के अंदर सेल्फ पॉलिनेशन कराने के लिए जो एडाप्टेशन होता है सेल्फ पॉलिनेशन के अंदर कि दोनों मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट यानी एंथर और स्टिग्मा सेम टाइम पे मैच्योर होता है। लेकिन आपके क्रॉस पॉलिनेशन के अंदर जो एडेप्टेशन होगा in the form of dichogamy, उस डाइकोगमी के अंदर क्या होगा, अगर फ्लावर आपका बाइसेक्सुअल होगा उस बाइसेक्सुअल फ्लावर के अंदर मेल और फीमेल जो रिप्रोडक्टिव पार्ट है यानी एंथर और स्टिग्मा जो है वो याद रखना डिफरेंट टाइम पे मैच्योर होता है।
क्या होता है? डिफरेंट टाइम पे मेच्योर होता है। डिफरेंट टाइम पे मेच्योर होने का मतलब अगर पहले एंथर आपका मेच्योर हो गया तो स्टिग्मा अभी मेच्योर नहीं होगा। इसका मतलब आपके एंथर के अंदर पॉलन ग्रेन तो बना, लेकिन अपने ही फ्लावर को यानी अपना पॉलन ग्रेन रिसीव करने के लिए स्टिग्मा जो है वो तैयार नहीं है, मैच्योर नहीं है। तो इसलिए वो पॉलन ग्रेन अपने स्टिग्मा पे गिरने के बजाय किसी दूसरे फ्लावर के स्टिग्मा तक वो चला जाएगा by means of any agency, उसको ले जाएगा कोई भी एजेंसी, या तो बायोटिक या तो एबायोटिक एजेंसी। तो इस तरीके से सेल्फ पॉलिनेशन के बजाय आपका क्या हो जाएगा, क्रॉस पॉलिनेशन हो जाएगा। अब ये कंडीशन दो है बेटा हमारे पास, ये दो कंडीशन है, यानी डाइकोगमी के अंदर दो कंडीशंस आपको दिख जाएँगे। एक कंडीशन को हम कहते हैं, याद रखिएगा, एक कंडीशन को हम कहते हैं प्रोटोगाइनी, या पहले हम पढ़ेंगे प्रोटएंड्री। प्रोटएंड्री, प्रो का मतलब हो गया पहले, सबसे पहले, एंड्री मीन्स एंड्रोइशियम, यानी मेल वाला रिप्रोडक्टिव पार्ट। It means अगर आपका, याद रखिए, अगर आपका एंथर पहले मैच्योर हो रहा है, एंथर अगर फर्स्ट मैच्योर हो रहा है, अगर आपका एंथर पहले मैच्योर हो रहा है, उस कंडीशन को हम कहेंगे प्रोटोएंड्री। क्या कहेंगे? प्रोटोएंड्री। इसका मतलब इस प्रोटोएंड्री में क्या होगा, एंथर आपका मैच्योर हो जाएगा, पॉलन ग्रेन बनाएगा, लेकिन उसी फ्लावर का जो स्टिग्मा है वो स्टिग्मा आपका मैच्योर नहीं होगा, यानी पॉलन ग्रेन रिसीव करने के लिए वो तैयार नहीं होगा। इसलिए ऐसे कंडीशन को या ऐसे फ्लावर को जिसमें सबसे पहले, यानी बाइसेक्सुअल फ्लावर कोई ऐसा जिसमें पहले आपका एंथर मैच्योर होता होगा या एंड्रोइशियम पहले मैच्योर होता होगा, ऐसे फ्लावर को हम कहेंगे प्रोटो एंड्रस फ्लावर, और इस कंडीशन को हम कहते हैं प्रोटो एंड्री। क्या कहेंगे? ये आपके डाइकोगमी के अंदर आता है, ठीक है। प्रोटोएंड्री के अंदर आपका एग्जाम्पल कौन कौन सा है बेटा? प्रोटोएंड्री के अंदर एग्जाम्पल आपके हैं बहुत सारे, हम एग्जाम्पल यहाँ पे लिखेंगे। सबसे पहला हमारे पास एग्जाम्पल है कॉटन, यानी कॉटन के अंदर फ्लावर क्या होता है? बाइसेक्सुअल, और बाइसेक्सुअल फ्लावर ऑफ कॉटन के अंदर पहले क्या मैच्योर हो जाएगा? एंड्रोशियम, उसके बाद आपका क्या मैच्योर हो जाएगा? गाइनोइशियम। स्टिग्मा बाद में मैच्योर हो जाएगा, दोनों साथ में मैच्योर नहीं होगा। कॉटन का बॉटनिकल नेम क्या है? गॉसिपियम हिरसूटम, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। कॉटन का बॉटनिकल एग्जाम्पल क्या है बेटा? ये क्या कहते हैं, बॉटनिकल नेम क्या है बेटा? बॉटनिकल नेम है गॉसिपियम G O S S Y P I U M, Gossypium, इसको अंडरलाइन करना है अलग से, ये जीनस हो गया। और दूसरा हमारे पास स्पीशीज का नाम क्या है? Hirsutum, Gossypium hirsutum, this is the botanical name of what? Cotton. और दूसरा एग्जाम्पल हमारे पास है, दूसरा एग्जाम्पल हमारे पास है okra. Second example is okra. Okra को हम क्या कहते हैं? भिंडी भी कहते हैं ना, Abelmoschus esculentus. Botanical name, sorry भिंडा नहीं है ये, दिस इज भिंडी, सॉरी भिंडी, ओके ठीक है। ओकरा इज फॉर भिंडी। तो भिंडी के अंदर भी आपका क्या हो जाएगा? प्रोटोएंड्री आपको शो करेगा। तो ये यानी बॉटनिकल नेम इसका क्या है? Abelmoschus esculentus, Abelmoschus C H U S, Abelmoschus, इसको अंडरलाइन करना है। और स्पीशीज नाम क्या है? एस्क्यूलेंटस, एस्क्यूलेंटम भी लिखा जाता है, सेम चीज़ है, ठीक है। एबिलमोकस एस्क्यूलेंटस, ओकरा हो गया ये हमारा भिंडी। नेक्स्ट एग्जाम्पल हमारे पास क्या है बेटा? सैल्विया, जिसका हमने एंटोमोफिली के अंदर एग्जाम्पल पढ़ा था, सैल्विया। इसके अंदर भी आपका क्या प्रोटोएंड्री यानी प्रोटोएंड्रस फ्लावर आपको दिख जाएंगे, पहले एंथर मैच्योर होने वाला फ्लावर। फिर इसके बाद है हमारे पास नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है बेटा? Sunflower, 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 Helianthus annuus जिसका बॉटनिकल नेम है। सनफ्लावर का बॉटनिकल नेम क्या है? हेलियंथस, हेलियंथस एनस। मैं बहुत ज़्यादा आप लोगों से माजरत ख्वाह हूँ कि मुझे इस तरीके से आपका क्लास लेना पड़ रहा है मोबाइल पे, स्क्रीन पे, ठीक है। इंशाल्लाह मैं कोशिश कर रहा हूँ कि बोर्ड, वाइट बोर्ड और इन सारी चीज़ों का जुगाड़ हो जाए और बिल्कुल जिस तरीके से हम क्लास लेते थे वैसे हम ले लें। इंशाल्लाह बहुत जल्द ही हम उस तरीके से क्लास लेंगे अगर अल्लाह ने चाहा तो। ओके, ये हो गया प्रोटोएंड्री के, यानी अगर पहले एंथर मैच्योर होता है इस तरीके के यानी फ्लावर के कुछ एग्जाम्पल्स या प्लांट के एग्जाम्पल्स। नेक्स्ट इसी डाइकोगमी के अंदर एक और कंडीशन है, बी पार्ट वाला कंडीशन, जिसे हम कह सकते हैं प्रोटोगाइनी।
या प्रोटोगाइनी या protogyny, G Y N Y. Protogyny का मतलब क्या हो गया? जाहिर सी बात है, प्रो मीन्स प्रिमिटिव या पहले, gyne means gynoecium. It means एक ऐसा कंडीशन भी हो सकता है डाइकोगमी में कि बाइसेक्सुअल फ्लावर के अंदर जो, अ, यानी आपका गाइनोइशियम है या स्टिग्मा जो है वो सबसे पहले मैच्योर हो जाएगा, एंथर आपका लेटर यानी बाद में आपका मैच्योर हो जाएगा। प्रोटोगाइनी का मतलब क्या हो गया? आपका स्टिग्मा, स्टिग्मा जो है वो होगा matures first, matures first and anther matures later, और एंथर आपका क्या हो जाएगा? मैच्योर्स लेटर। ये याद रखिए, ठीक है। यानी पहले आपका स्टिग्मा मैच्योर हो जाएगा और बाद में आपका एंथर मैच्योर हो जाएगा। तो इस तरीके से अगर दोनों जो मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट अलग-अलग टाइम पे आपका मैच्योर हो रहा है, it means वो अपने अंदर सेल्फ पॉलिनेशन नहीं कर सकता, but they will prefer to go for what? Cross pollination. ये आपको याद रखना है बेटा, ठीक है। तो हमारे पास क्या, आ, यानी प्रोटोएंड्रस के, सॉरी प्रोटोगाइनस फ्लावर के या प्रोटोगाइनस या प्रोटोगाइनी दिखाने वाले जो, आ, प्लांट्स है, क्या उनके कुछ एग्जाम्पल्स है? तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स भी याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, शाबाश। फर्स्ट एग्जाम्पल प्रोटोगाइनी के या प्रोटोगाइनस प्लांट के हमारे पास है क्या? Mirabilis jalapa, Mirabilis jalapa, Mirabilis jalapa, this is the species. और कॉमनली इस प्लांट को हम कहते हैं फोर ओ क्लॉक प्लांट। क्या कहते हैं बेटा? Four o'clock plant, four o'clock, four o'clock plant कहते हैं। मिराबिलिस जालपा का कॉमन नेम है, Mirabilis jalapa is the botanical name, लेकिन उसका जो कॉमन नेम है वो फोर ओ क्लॉक प्लांट है, ठीक है। उसके अंदर आपको पहले स्टिग्मा मैच्योर होते हुए आपको दिखाई देगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल हमारे पास है ranunculus, R A N U N C U L U S, ranunculus next example हमारे पास है। इसी तरीके से नेक्स्ट एग्जाम्पल हमारे पास है बैनियन, बैनियन ट्री या बैनियन जो प्लांट है उसके अंदर जो है आपको क्या दिख जाएगा? प्रोटोगाइनी दिख जाएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल हमारे पास है पीपल बेटा, क्या है बेटा? पीपल है। और उसके बाद नेक्स्ट एग्जाम्पल हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है custard apple, Custard apple is the next example. तो इतने सारे जो एग्जाम्पल्स हमने आपको बताया, इन सब के अंदर क्या आपको दिख जाएगा? इन सब के अंदर आपको दिखेगा क्रॉस पॉलिनेशन। और कौन सा एडेप्टेशन आपको दिखेगा, कौन सा Outbreeding डिवाइस आपको इसमें दिख जाएगा? डाइकोगमी। और कौन सा वाला डाइकोगमी? प्रोटोगाइनी वाला डाइकोगमी, ये याद रखिएगा, ठीक है। ओके, ये हमारा, अ, यानी नेक्स्ट टाइप ऑफ, यानी आप कह सकते हैं Outbreeding डिवाइस या एडेप्टेशन या कॉन्ट्रिवेंस हो गया क्रॉस पॉलिनेशन के लिए। अ, तो ये हो गया दो टाइप ऑफ हमारा, अ, क्या कहते हैं Outbreeding डिवाइस। नेक्स्ट जो Outbreeding डिवाइस है बेटा, that is in the form of heterostyly. याद रखिए थर्ड टाइप क्या है हमारा? Heterostyly, H E T E R O S T Y L Y, heterostyly, ठीक है बेटा। नेक्स्ट जो हमारा, आ, क्या कहते हैं, Outbreeding डिवाइस जो है, एडेप्टेशन जो है, कॉन्ट्रिवेंस है क्रॉस पॉलिनेशन करने के लिए प्लांट के पास, that is your heterostyly. Heterostyly का मतलब हो गया flowers having different length of styles, यानी एक प्लांट के अंदर कुछ आपको इस तरीके के डिफरेंट फ्लावर्स आपको मिलेंगे जिनमें male sorry female reproductive part का जो स्टाइल वाला पोर्शन है उसका लेंथ आपको डिफरेंट आपको मिलेगा। ये दो कंडीशन हो सकता है, एक हो गया हेटेरोस्टाइली, दूसरा को हम हेटेरोएंथी कहते हैं, याद रखना। One is your heterostyly, heterostyly, दूसरा और एक और है हमारे पास हेटेरोएंथी, हेटेरोएंथी, याद रखिएगा ये दो टाइप्स हैं। क्या क्या है वो हम अभी समझेंगे। देखो heterostyly means styles of different lengths, उसको हम कहेंगे हेटेरोस्टाइली, हेटेरोस्टाइली कहेंगे। क्या कहेंगे बेटा उसे? हेटेरोस्टाइली। अगर ऐसे डिफरेंट फ्लावर्स आपको मिलेंगे एक प्लांट के अंदर जिसमें स्टाइल्स आपका डिफरेंट होगा, हम अभी बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल के साथ समझेंगे, ठीक है बेटा। ओके, हेटेरोएंथी हिटेरोएंथी जो है, हिटेरोएंथी का मतलब हो गया filaments, filaments of different length, different length. यानी अगर आपके फिलामेंट्स का लेंथ आपको अगर डिफरेंट दिखा तो ऐसे कंडीशन को हम कहते हैं हिटेरोएंथी। क्या कहते हैं बेटा? हिटेरोएंथी। हमारे पास बहुत ही बेस्ट एग्जाम्पल है। एक एग्जाम्पल मैं इस पहले एग्जाम्पल लिख रहा हूँ, उसके बाद हम समझेंगे कि क्या होता है इनके अंदर। एग्जाम्पल से हम बहुत अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। पहला एग्जाम्पल हमारे पास है इवनिंग प्रिमरोज। ये एक फ्लावर है इवनिंग प्रिमरोज। दूसरा एग्जाम्पल है हमारे पास oxalis. Oxalis is a grass, याद रखिए, ठीक है। इवनिंग प्रिमरोज और ऑक्सैलिस के अंदर आपको हिटेरोस्टाइली कंडीशन आपको दिख जाएगा। अब यही हिटेरोस्टाइली कंडीशन जो है वो किस तरीके से आपका Outbreeding डिवाइस है या किस तरीके से, अ, क्रॉस पॉलिनेशन में ये हेल्प करता है, वही हमें देखना है। देखिए शाबाश, सबसे पहला हम बात करेंगे प्रिमरोज की। इसके अंदर कैसे कंडीशन या क्या होता है वो हम देखने की कोशिश करेंगे। याद रखना प्रिमरोज के अंदर टू टाइप्स ऑफ फ्लावर्स आपको दिखेगा, टू टाइप्स ऑफ फ्लावर, दो तरीके के फ्लावर जो है वो इवनिंग प्रिमरोज के अंदर आपको दिख जाएगा। वो कैसे, मैं थोड़ा सा डायग्राम यहीं पे ड्रॉ करने की कोशिश करूंगा। क्या है देखो, एक फ्लावर को कहते हैं पिन फ्लावर, याद रखिए एक फ्लावर को क्या कहते हैं? पिन फ्लावर। दूसरे फ्लावर को कहते हैं थ्रम फ्लावर, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिए ये। एक फ्लावर को कहते हैं पिन फ्लावर, दूसरे को कहते हैं thrum, T H R U M, thrum flower. इन दोनों के अंदर क्या होता है देखो शाबाश बेटा, दो तरीके के फ्लावर्स आपको दिख जाएंगे। एक फ्लावर आपको ऐसा दिख जाएगा, मैं कोशिश कर रहा हूं थोड़ा सा डायग्राम बनाने की। ये आपका, ये आपका, आ, यानी स्टिग्मा, स्टाइल और ओवेरी, ठीक है। और नीचे क्या होता है सबको पता है, थैलेमस होता है इस तरीके से। This is your thalamus.
ओके, और बाइसेक्सुअल फ्लावर के अंदर ये हो गया आपका एंथर और filament, that is male reproductive part, और ये आपका फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट। ठीक है बेटा, ओके। इसके अंदर क्या है हम देख सकते हैं, एक फ्लावर टाइप ये हो गया, दूसरा फ्लावर टाइप आप देख सकते हैं ऐसा होगा। दोनों के अंदर आपको डिफरेंस देखना है क्या कंडीशन है। ये हो गया आपका स्टिग्मा फीमेल फ्लावर का, ठीक है, ये हो गया आपका थैलेमस, और यहाँ पे ये हो गया आपका मेल, अ, रिप्रोडक्टिव पार्ट। दोनों में क्या डिफरेंस है आप देख सकते हैं, दोनों में डिफरेंस क्या है आपके, यानी ये आपका क्या हो गया, ये आपका स्टाइल है ना, S T Y L E, ये आपका स्टाइल है ना, इसीलिए यहाँ भी, यहाँ भी क्या है स्टाइल। तो इन दोनों के स्टाइल में डिफरेंस है। अगर स्टाइल में इस तरीके का डिफरेंस होगा हम कहते हैं उसे क्या, हिटेरोस्टाइली। लेकिन यहाँ पे फिलामेंट में भी डिफरेंस है ना, ये आपका फिलामेंट है ना, ये आपका क्या है, फिलामेंट। इस फिलामेंट में भी डिफरेंस है लेंथ में, ये छोटा है, ये वाला जो है वो क्या है, छोटा है, यहाँ पे फिलामेंट जो है आपका क्या है, बड़ा है। यहाँ पे स्टाइल आपका क्या है, लंबा है, यहाँ पे स्टाइल क्या है आपका, छोटा है। तो इस तरीके के दो कंडीशंस है, तो दोनों कंडीशंस को हम अलग-अलग नाम देते हैं। अगर आपकी लेंथ डिफरेंस है स्टाइल में, ठीक है, स्टाइल में अगर लेंथ डिफरेंस है हम उसे कहेंगे हिटेरोस्टाइली, और अगर डिफरेंस आपके फिलामेंट में है हम उसे क्या कहेंगे, हिटेरोएंथी कहेंगे। क्या कहें बेटा, हिटेरोएंथी, ये याद रखिएगा। अब हमने क्या कहा, आपका जो इवनिंग प्रिमरोज है उसके अंदर दो फ्लावर है, एक को हम कहते हैं पिन फ्लावर, इस फ्लावर को जिसमें एंथर वाला जो पोर्शन है या आप कह सकते हैं फिलामेंट आपका छोटा होगा, स्टाइल आपका लंबा होगा, ऐसे फ्लावर को हम कहते हैं पिन फ्लावर। और एक ऐसा फ्लावर जो कि आपके प्रिमरोज के अंदर दिखाई देता है जिसके अंदर यानी फिलामेंट आपका लंबा होगा लेकिन आपका जो स्टाइल जो है वो छोटा होगा, इस तरीके के फ्लावर को ऑक्सालिस में हम कहते हैं थ्रम फ्लावर। क्या कहते हैं बेटा, थ्रम फ्लावर, ये याद रखिएगा। अब इन दोनों के अंदर जाहिर सी बात है, देखो यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे हम इसके पेटल्स ड्रॉ करते हैं, चलिए ये पेटल्स ड्रॉ किए, यहाँ पे हमने पेटल्स ड्रॉ किए इस तरीके से। अब देखिए जाहिर से बात है पिन फ्लावर के अंदर आपका, इसके अंदर, इसके अंदर, इसकी बात हम कर रहे हैं, इसके अंदर आपका स्टिग्मा जो है वो फ्लावर के बाहर आपका क्या है, हो जाएगा एक्सपोज। ये फ्लावर आपका बाहर की तरफ एक्सपोज है, एक्सपोज्ड आउटसाइड, एक्सपोज्ड आउटसाइड, बाहर की तरफ क्या है, एक्सपोज्ड है, ठीक है। लेकिन इसके अंदर क्या है, इसके अंदर आपका स्टिग्मा जो है वो बाहर एक्सपोज नहीं है, बल्कि क्या है, एंथर जो है आपका बाहर एक्सपोज है। तो जाहिर सी बात है जब फ्लावर के बाहर आपका एंथर एक्सपोज होगा तो ये पॉलन ग्रेन अंदर की बजाय फ्लावर के बाहर कहीं जाके गिरेगा, और कहाँ जाके गिरेगा, दूसरे फ्लावर के स्टिग्मा जो कि बाहर एक्सपोज है, यहाँ से जाके यहाँ पे आसानी से गिर जाएगा ना, समझ में आ रहा है, क्योंकि बाहर एक्सपोज होने की वजह से। इस तरीके से इनके अंदर आपका क्या हो जाता है, क्रॉस पॉलिनेशन हो जाता है, ठीक है। तो इस कंडीशन को हम कहते हैं हिटेरोस्टाइली एंड हिटेरोएंथी। क्या कहते हैं बेटा, हिटेरोएंथी। दूसरा हमारे पास एग्जाम्पल किसका था, ऑक्सैलिस का। किसका था बेटा, ऑक्सैलिस। ऑक्सैलिस के अंदर थ्री टाइप्स ऑफ फ्लावर होता है, थ्री टाइप्स ऑफ फ्लावर याद रखिए। थ्री टाइप्स ऑफ फ्लावर कौन कौन से होंगे? पहला टाइप हो गया आपका पिन। पिन तो समझ में आ गया ना, पिन फ्लावर जिसमें स्टाइल का लेंथ लंबा होगा, फिलामेंट का लेंथ छोटा होगा। दूसरा टाइप होता है थ्रम। थ्रम तो सबको समझ में आ गया होगा बेटा, शाबाश। थ्रम में क्या होता है, आपके स्टाइल का लेंथ बहुत छोटा, फिलामेंट का लेंथ आपका क्या होता है, लंबा होता है। एंड थर्ड टाइप जो होता है that is normal. Normal का मतलब हो गया जिसमें फिलामेंट और स्टाइल का लेंथ जो है वो क्या होता है, सेम होता है। जैसे कि नॉर्मल हम फ्लावर जो बनाते हैं ना, मींस इस तरीके का फ्लावर जो थर्ड टाइप है नॉर्मल वाला, ये आपका थैलेमस हो गया और ये इस तरीके से दोनों का एक ही हाइट या एक ही साइज होना, इस तरीके के फ्लावर को हम कहते हैं नॉर्मल फ्लावर। आ रहा है समझ में, ठीक है। तो बेटा I think आज के लिए इतना काफ़ी है। नेक्स्ट जो आ, कुछ और हमारे पास रह जाते हैं that is in the form of herkogamy, self incompatibility या सेल्फ स्टेराइलिटी, और उसके बाद दो और extra prepotency and separation of one sex करके वो हम नेक्स्ट वाली वीडियो के अंदर या लेक्चर के अंदर हम वो बनाने की कोशिश करेंगे। होप आप लोगों को ये सारी चीज़ें समझ में आ गया होगा। आ, मैं एक स्क्रीन भी आपके लिए शेयर करने की कोशिश करूँगा। फॉर एग्जांपल चलिए वैसे रहने दीजिए, क्योंकि जो नोट्स मैंने आपको दिया हुआ है उस नोट्स के अंदर वो सारे चीज़ें आपका आपको मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए, thank you, all the best, I hope.